तो फानले गाईस आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप लोग यहाँ पर जो आपकी इंडूशन बैंक है इसके अंदर आप लोग कस्टमर कैसे बात कैसे करेंगे और इनका नंबर क्या होता है जिससे आप लोग यहाँ पर कस्टमर के रिखोर डालेक्ट कोल कर पाएं आपको इधर उदे बटकना ना पड़े तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है आजाद कुस्वाहा अगर आप लोगों को भी इस तरीकी प्रोब्लम हो रही है तो इससे पिछली वीडियो में बना चुका हूँ कि अगर आप लोग अपने एटल जी और वियाई के रिचार्श से हो चुके हैं परेशान तो आपको क्या करना चाहिए क्योंकि इसकी प्लान महेंगे होते जा रहे हैं तो अब इसनल में कि आपको पोर्टिंग लेनी चाहिए तो आप हमारे चैनल के बिजा कर देख सकते हैं तो सबसे पहले देखेंगे हम इनके नमबर की बात करते हैं तो हम आपका जो खाता होता है बेंक का उसमें आप अपना दूसरा नंबर लगा लेते हैं अकाउंट के अंदर और आप कोल करते हैं दूसरे नंबर से तो आपको प्रोब्लम हो सकती है हो सकता है कई सारी बेंकों के अंदर जो दूसरे नंबर से कोल है वो एकसेप्ट ही नहीं करते ह और कई सारी बेंक ऐसी हैं जो accept कर लेते हैं लेकिन कुछ basic detail पूछते हैं जैसे कि आपका नाम आधार कार्ड के लास्ट के चार्ज डिजिट पैन कार्ड का नंबर लास्ट के चार्ज डिजिट और आपके साथ डेटो बताब जी पूछी जा सकते हैं तो चलिए दोस्त आपको इंडूसेंट बेंक ठीक है customer care नंबर अगर आपको credit card के customer care का नंबर चाहिए तो आपको credit card के भी customer care का नंबर मिल जाएगा और अगर आपको loan sale related चाहिए तो उसका भी नंबर मिल जाएगा अभी फिलाल यहाँपर अगर अगर आपको इनकी Gmail ID चाहिए तो Gmail ID करके search कर आप लोग यहाँपर direct लोग से जुड़ पाएंगे और यहाँपर आप मुझे बात कर सकते हैं और अपनी जो problem है उसका समाधान पा सकते हैं क्योंकि जो bank के हैं यह कुछ कुछ bank के अपने number hire करके रखती हैं लेकिन कुछ bank के हैं जो number public करके ही रखती हैं तो दोस्त अगर आ लाइक कर सकते हैं चैनल पर पहली बारे सब्सक्राइब जरू करिएगा आप मिलते हैं नई वीडियो में राधे रधे